आप लोगों के घर में सब लोगों को इतने जरूरी है और कौन से वाइटमीस आपको खाने है यह वाटर शॉलिबल वाइटमेन क्या होटा है यह क्या होता है यह वाटाइस शुरू करते हैं सी वाइटमीन्स मिनरल्स यह वो चीजें हैं जो आपके खाने में होती है जो आपके फूड में होती है और ये आपकी बॉड़ी को चाहिए सही तरीके से काम करने के लिए आपको ग्रो करने के लिए आपको डिवलप्मेंट के लिए बच्चों के डिवलप्मेंट के लिए और यहां तक के आप लोगों के अले अगलग प्रकार के हॉ hormones or special roles को अता करने के लिए vitamins की जरूरत होती है right और आपको vitamins मिलते हैं बहुत सारे चीजों के लिए जैसे for example vitamin D की जरूरत है bones के लिए D नहीं तो bones खराब vitamin A की जरूरत है आपके आखों के लिए right आपके आखों के नाइट विजन के लिए, वाइटेमिन B की ज़रूरत है, आपके बॉड़ी के एनर्जी के लिए, नसों के लिए, दिमाग के फंक्शन के लिए, लेकिन जो डिफरैंस है, जो मेन पॉइंट है कि वाइटेमिनर। होते हैं, पाटेद होते हैं, जी हां ऐसा होता है, दो प्रकार के वाइटमिन, वाटर सॉलुबल, फैट सॉलुबल, राइट, अगर आप पैट सॉलुबल वाइटमिन यहने लेते हैं, जिनको बेसिकली जो आपके फैट के अंदर स्टोर हो सकते हैं, आपकी बॉडी के अंदर फैट हैं, यह मोटे हैं, यह चर्बी है, यह fat है, so fat के अंदर आपके fat soluble vitamins store हो सकते हैं और वो रह सकते हैं काफी समय के लिए आपकी body के अंदर, लेकिन water soluble vitamins नहीं रह सकते हैं fat soluble vitamins body के अंदर रहते हैं और यह काफी दिनों के लिए रहते हैं और लंबे समय 6-6 महीने तक store रह सकते हैं, जब भी इसकी ज़रूत होती है उन fat-soluble vitamins की आपकी body वहाँ से निकाल के इस्तमाल कर सकती है, ये कौन से vitamins है, vitamins A, D, E, K, A, D, E, K है fat-soluble vitamins, B और C छोड़के, right, so ये fat-soluble हो गया, water-soluble vitamins different होते हैं, वो fat में store नहीं होते, body में store न नहीं मिलेंगे, water-soluble चीज़े खाने बने, fruit से मिलेंगे, दूद में मिलेंगे, कुछ ऐसी चीजों में मिलेंगे, right, आपकी body में store नहीं होते हैं, आपको रोज खाना पड़ेगा, आपकी body में जितना इस्तमाल है, उतना इस्तमाल करके, extra urine में निकल जाएगा, okay, water-soluble है urine में निकल जाएगा, so, आप जितना use नहीं करेगा, वो ज्यादा निकल जाएगा,